Hello everyone, welcome again learn with Dhritiman. हम आज Class-6 का चैप्टर नंबर 2 करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आपका 20 मार्क्स का आपका Geography आने वाला है और आपको अच्छे से पता है कि कंपटीशन के लाइन में हम एक एक पॉइंटों में जो नंबर्स होते हैं वो भी हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो ये मुझे आपको डेफिनेटली बताने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो इस पार्ट को इग्नोर करना आपके लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। तो डेफिनेटली इसके ऊपर वर्क कीजिए और हार्ड वर्क कीजिए, वर्क नहीं हार्ड वर्क कीजिए। इसको हम पहले नोट्स की तरह तैयार करेंगे, उसके बाद इसकी प्रैक्टिस के लिए हम फिर से जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको भी अपन करेंगे और हम लोग इसके बाद रेगुलर जो क्वेश्चन सीरीज हैं उसको भी मैं लेके आने का प्रयास पूरा करूंगा आपके लिए। तो चलिए बिना देरी के और अच्छे से मेहनत के साथ, अच्छे मकसद के साथ इसको स्टार्ट करते हैं चैप्टर 2। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, सौर परिवार का जनक किसे कहा जाता है? सौर परिवार का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर है सूर्य। सूर्य को, सूर्य को सौर परिवार का जनक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 2, सौर परिवार में कौन-कौन सम्मिलित होते हैं? सौर परिवार में कौन-कौन सम्मिलित होते हैं? कौन-कौन होते हैं? सूर्य, ग्रह, उपग्रह, उल्काएं, धूमकेतु और ग्रह कणिकाएं, ये सभी सौर परिवार का हिस्सा हैं। क्वेश्चन नंबर 3, खगोलीय पिंड एक निश्चित पथ पर चक्कर लगाते हैं, पथ को क्या कहा जाता है? खगोलीय पिंड एक निश्चित पथ पर चक्कर लगाते हैं, उस पथ को क्या कहा जाता है? उस पथ को कक्षा कहते हैं, ऑर्बिट कहा जाता है, कक्षा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 4, किसने सर्वप्रथम बताया कि सूर्य सौरमंडल के केंद्र में है और सभी ग्रह उसके चक्कर लगाते हैं? किसने सर्वप्रथम बताया कि सूर्य सौरमंडल के केंद्र में है और सभी ग्रह उसके चक्कर लगाते हैं? इसका आंसर बताइए। इसका आंसर है निकोलस कॉपरनिकस, और इन्होंने 1543 ईस्वी में इसको बताया था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5, सौरमंडल की वैज्ञानिकों के अनुसार कितनी आयु बताई गई है? सौरमंडल की वैज्ञानिकों के अनुसार कितनी आयु बताई गई है? इसका आंसर है लगभग 460 करोड़ वर्ष। इसकी जो आयु है 460 करोड़ वर्ष बताई गई है। क्वेश्चन नंबर 6, सौरमंडल में प्रकाश एवं ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है। सौरमंडल में प्रकाश और ऊर्जा का एकमात्र स्रोत कौन सा है? इसका आंसर है सूर्य। सूर्य है वो हमारे सौरमंडल में प्रकाश एवं ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लगता है? सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लगता है? तो इसका आंसर है आठ मिनट तीस सेकेंड। आठ मिनट तीस सेकेंड। क्वेश्चन नंबर एट, सौर परिवार में ग्रहों की संख्या कितनी है? सौर परिवार में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो देखिए, सौर परिवार में पहले ग्रहों की संख्या 2006 तक 9 मानी जाती थी, लेकिन प्लूटो को 2006 में जो खगोलीय संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन, उसने उसको बौने ग्रह का दर्जा दे दिया। तो 9 ग्रह से वो 8 ग्रह रह गए। तब से हमारे सौर परिवार में 8 ग्रह माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, सूर्य से दूरी के आधार पर ग्रहों का क्या क्रम है? यानी सूर्य से दूरी जैसे बढ़ते बढ़ती जाती है उसका क्या क्रम है? तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले बुध, शुक्र, पृथ्वी, फिर मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। यानी सबसे नजदीक कौन सा आता है? बुध आता है, उसके बाद शुक्र आता है, पृथ्वी आती है, उसके बाद फिर मंगल, उसके बाद बृहस्पति, उसके बाद शनि और उसके बाद अरुण और सबसे लास्ट में वरुण। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय खगोल संगठन ने किस ग्रह को बौने ग्रह का दर्जा 2006 में दिया? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने किस ग्रह को बौने ग्रह का दर्जा 2006 में दिया? हमने अभी बात की थी, तो हम किसको दिया था? प्लूटो को। प्लूटो को बौने ग्रह का दर्जा 2006 में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 11, किन ग्रहों को धरातलीय या आंतरिक ग्रह कहा जाता है? धरातलीय या आंतरिक ग्रह कहा जाता है। धरातलीय और आंतरिक ग्रह का मतलब क्या है? जिनका जो धरातल होता है, जिनके जिनकी जो सरफेस होती है, जिनकी जो सतह होती है वो सॉलिड होती है। और किन किन को कहा जाता है? उनको है बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। जो सूर्य के निकटतम जो चार ग्रह हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इन सभी में सतह सॉलिड सतह है और इनको सॉलिड सरफेस है और इनको क्या कहा जाता है? धरातलीय ग्रह या आंतरिक ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किन ग्रहों को गैसीय या बाह्य ग्रह कहा जाता है? किन ग्रहों को गैसीय या बाह्य ग्रह कहा जाता है? तो देखिए, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये वो ग्रह हैं जिनको गैसीय ग्रह या बाह्य ग्रह कहा जाता है, क्योंकि शनि, सूर्य से ये दूरी पर स्थित हैं ये चारों ग्रह। और दूसरा जो इनका जो सरफेस है, जो सतह है, वो गैसीय है, इनमें कोई धरातल नहीं है, इस वजह से इनको ये गैसीय गुब्बारों से बने हुए हैं, तो इनको क्या कहा जाता है? गैसीय ग्रह या बाह्य ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षुद्र या अवान्तर ग्रह क्षेत्र यानी एस्टेरॉयड बेल्ट किन ग्रहों के मध्य स्थित है? क्षुद्र या अवान्तर ग्रह क्षेत्र यानी एस्टेरॉयड बेल्ट किन ग्रहों के मध्य स्थित है? इसका आंसर है मंगल और बृहस्पति। ये जो एस्टेरॉयड बेल्ट है, ये क्षुद्र ग्रह क्षेत्र जो है, पट्टिका, क्षुद्र ग्रह पट्टिका भी इसको बोलते हैं, ये किन ग्रहों के बीच में पाई जाती है? मंगल और बृहस्पति के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन ग्रहों के उपग्रह नहीं है? किन ग्रहों के उपग्रह नहीं है? तो ये केवल दो ही ग्रह हैं, बुध और शुक्र, जो सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह हैं, इन पर आ, कोई भी उपग्रह नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की परिक्रमा करने में लगने वाले समय के आधार पर, सूर्य की परिक्रमा करने में लगने वाले समय के आधार पर ग्रहों को अवरोही क्रम में लिखें। इसका आंसर है वरुण लगभग 164 वर्ष में परिक्रमा पूरी करता है, अरुण चौरासी वर्ष में पूरी करता है, शनि इसी परिक्रमा को उनतीस वर्ष और पांच माह का समय लगाता है, बृहस्पति सूर्य की परिक्रमा करने में 11 वर्ष और 11 माह का टाइम लगाता है, मंगल इसी काम को छह सौ सत्तासी दिन में पूरा कर लेता है और पृथ्वी इसको हम जानते हैं तीन सौ पैंसठ दिन यानी एक साल में पूरा करती है और शुक्र इसी परिक्रमा को 225 दिन में पूरा करता है और बुध सूर्य की परिक्रमा मात्र 88 दिन में पूरा कर लेता है। तो आपने देखा सबसे ज्यादा समय किसको लगा? वरुण को, क्योंकि वो सबसे ज्यादा दूरी पे स्थित है, और सबसे कम समय बुध को लगा क्योंकि वो सूर्य के सबसे निकटतम स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अक्ष पर घूर्णन लग, में लगने वाला समय के आधार पर ग्रहों का अवरोही क्रम क्या है? अक्ष पर घूर्णन में लगने वाले समय के आधार पर ग्रहों का अवरोही क्रम क्या है? यानी जो ग्रह होते हैं, एक तो होता है परिक्रमण काल, यानी जो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करते हैं उनके आधार पर हमने अभी पिछला क्वेश्चन किया था, और अब है घूर्णन, यानी अपनी जगह पर जो घूमते रहते हैं, जिससे हमारे पृथ्वी के दिन और रात निर्धारित होते हैं। इसी तरह जो और ग्रह हैं इनको घूर्णन में कितना समय लगता है, तो उसका क्रम क्या है? शुक्र को सबसे ज्यादा दिन 243 दिन लगते हैं, बुध को अपने अक्ष पे घूमने में उनसठ दिन का समय लगता है, पृथ्वी हम जानते हैं एक दिन में एक बार घूम जाती है, अरुण को 17 घंटे और 14 मिनट का समय लगता है, वरुण को 16 घंटे 7 मिनट का समय लगता है, शनि को 10 घंटे और 40 मिनट का समय लगता है, और इसी तरह बृहस्पति को अपने अक्ष पर घूमने में 9 घंटे 56 मिनट का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रहों को चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? ग्रहों का चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? तो इसको आप सभी जानते हैं, इसको हम उपग्रह कहते हैं। उपग्रह जो होते हैं ग्रहों के चक्कर लगाते हैं, वो खगोलीय पिंड उपग्रह कहलाते हैं। ग्रहों का चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? उपग्रह कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की परिक्रमा करने वाला पिंड जो दूसरे पिंडों का रास्ता भी काटता है क्या कहलाता है? सूर्य की परिक्रमा करने वाला पिंड जो दूसरे पिंडों का रास्ता भी काटता है क्या कहलाता है? सूर्य की जो परिक्रमा कर रहा है और दूसरे के ऑर्बिट के अंदर एंटर हो जाता है, दूसरों की कक्षा के अंदर आ जाता है और उनका कई बार वो टकरा भी जाते हैं, तो वो पिंड क्या कहलाते हैं? तो वो पिंड कहलाते हैं बौने ग्रह। बौना ग्रह क्या है? जैसे प्लूटो को 2006 में दर्जा दिया गया था, क्यों? क्योंकि वो वरुण से कई बार टकरा चुका है और इस वजह से वो उन उस नियम का पालन नहीं करता जिसमें ग्रह आते हैं, क्योंकि ग्रह अपनी परिक्रमा करते हैं लेकिन वो किसी भी अन्य पिंड के रास्ते में नहीं आते हैं। जबकि जो प्लूटो है बार बार वरुण के रास्ते में आता था और उसे कई बार टकरा भी चुका था, तो इस वजह से वो ग्रहों के जो नियम है उसमें नहीं आता, तो इस वजह से उसको बौने ग्रह का दर्जा दिया गया। क्वेश्चन नंबर 19, किन्हीं तीन बौने ग्रहों के उदाहरण दीजिए। हमारे सौरमंडल में बहुत सारे बौने ग्रह हैं, जिनमें से तीन जो मुख्य हैं वो हैं प्लूटो, जिसको हम सभी जानते हैं, एरिस और सेरिस। ये तीन ऐसे बौने ग्रह हैं जो काफी आपको पता होना चाहिए। ये तीनों बौने ग्रह के उदाहरण हैं, प्लूटो, एरिस और सेरिस। क्वेश्चन नंबर 20, सूर्य से दूरी के अनुसार, सूर्य से दूरी के अनुसार पृथ्वी कौन से नंबर का ग्रह है? सूर्य से दूरी के अनुसार पृथ्वी कौन से नंबर का ग्रह है? तो बताइए इसको। इसका आंसर है तीसरे नंबर का ग्रह है। सूर्य से तीसरे नंबर पे, फर्स्ट नंबर पे बुध पड़ता है, दूसरे पे शुक्र और तीसरे नंबर पे पृथ्वी, यानी तीसरे नंबर पे पृथ्वी आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर परिवार का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौर परिवार का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है पृथ्वी। हमारा जो पांचवा सबसे बड़ा बड़ा ग्रह कौन सा है? पृथ्वी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन ग्रहों को जुड़वा ग्रह का दर्जा प्राप्त है? किन ग्रहों को जुड़वा ग्रह माना जाता है? किन ग्रहों को माना जाता है? शुक्र और पृथ्वी। क्यों? क्योंकि इनकी आकार और आकृति लगभग लगभग समान है, इस वजह से शुक्र और पृथ्वी को जुड़वा ग्रह के तौर पे माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 23, किस ग्रह को जीवंत ग्रह कहा जाता है? ये हम सभी जानते हैं किस ग्रह को जीवंत ग्रह कहा जाता है? पृथ्वी को जीवंत ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? तो पृथ्वी का जो औसत तापमान है वो है 15 सेंटीग्रेड। क्या है? 15 सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन।
पृथ्वी के परिमंडलों के नाम क्या हैं? पृथ्वी के परिमंडलों के नाम क्या हैं? तो पृथ्वी के परिमंडलों के नाम क्या हैं? स्थल मंडल, वायुमंडल और जलमंडल। और इन तीनों के मिश्रण से ये जैवमंडल का भी निर्माण करता है, जिसकी वजह से यहाँ पर जीवन स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के चारों ओर विकसित वायु का आवरण क्या कहलाता है? ये क्वेश्चन आपके कुछ एग्जाम्स में आ भी चुका है और ये बार बार रिपीट भी होता है। ये बहुत सिंपल है, लेकिन मुझे उम्मीद है सभी को आता होगा। पृथ्वी के चारों ओर विकसित वायु का आवरण क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? वायुमंडल। वायुमंडल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह को जीवंत ग्रह अथवा जल ग्रह कहा जाता है? किस ग्रह को जीवंत ग्रह अथवा जल ग्रह कहा जाता है? आप सभी जानते हैं कि जहां जीवन है वो जीवंत ग्रह है, और जीवंत ग्रह कौन सा है? हमारी पृथ्वी। यहाँ पे जल भी पाया जाता है और जीवन भी पाया जाता है, तो क्या आंसर होगा? पृथ्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शनि के किसी उपग्रह का नाम बताएं। शनि के किसी उपग्रह का नाम बताएं। शनि के बहुत से उपग्रह हैं, लेकिन उनमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो टाइटन है। मैंने हैपेरिया और फोइब का भी नाम लिखा हुआ है इसमें। और टाइटन जो उपग्रह है इसके ऊपर सैटेलाइट भेजा गया है नासा के द्वारा और इसके ऊपर रिसर्च चल रही है। चलिए, तो इसलिए टाइटन का नाम बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहस्पति के उपग्रहों के नाम बताएं। बृहस्पति के उपग्रहों के नाम बताएं। इंपॉर्टेंट है वो गैनीमीड और कैलिस्टो है और लो। इसमें काफी और भी उपग्रह हैं जिनके मैं नाम नहीं लिखे हैं, जो हमें इंपॉर्टेंट है मैंने केवल उनके नाम बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल के दोनों उपग्रहों के नाम बताएं। मंगल के दोनों उपग्रहों के नाम बताएं। इसका आंसर है फोबोस व डीमोस। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि मंगल के दो ही उपग्रह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी चंद्रमा से कितनी बड़ी है? पृथ्वी चंद्रमा से कितनी बड़ी है? पृथ्वी चंद्रमा से इक्यासी गुणा बड़ी है, 81 टाइम्स ये बड़ी है पृथ्वी से। 32 क्वेश्चन, माह में एक बार चंद्रमा का पूर्ण प्रकाशित भाग पृथ्वी के सामने आता है। माह में एक महीने में एक बार चंद्रमा का पूर्ण प्रकाशित भाग पृथ्वी के सामने आता है। उस दिन को क्या कहा जाता है? उस दिन को क्या कहा जाता है? उस दिन को क्या कहा जाता है? पूर्णिमा। उस दिन को पूर्णिमा कहते हैं। इसी के विपरीत माह में एक बार चंद्रमा का पूर्ण अप्रकाशित भाग, माह में एक बार चंद्रमा का पूर्ण अप्रकाशित भाग पृथ्वी के सामने आता है, उस दिन को क्या कहा जाता है? तो उस दिन को हम अमावस्या कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा का प्रकाशित भाग बढ़ता हुआ प्रतीत होता है, उस पखवाड़े को क्या कहा जाता है? यानी अमावस्या होती है, अमावस्या में हमें चंद्रमा बिल्कुल नहीं दिखाई देता है, फिर धीरे धीरे डे बाय डे वो बड़ा होता जाता है और लास्ट में पूर्णिमा तक पहुँच जाता है। तो ये जो बढ़ता हुआ क्रम है प्रकाश का, प्रकाशित भाग का, ये जो पंद्रह दिन होते हैं उनको क्या कहा जाता है? उसको क्या कहा जाता है? शुक्ल पक्ष कहा जाता है। उसको हम शुक्ल पक्ष से नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा का अप्रकाशित भाग बढ़ता हुआ प्रकाशित हो, प्रतीत होता है, उस पखवाड़े को क्या कहा जाता है? हमने देखा पिछले क्वेश्चन में चंद्रमा का प्रकाशित भाग बढ़ता हुआ प्रतीत माना गया था उसमें, और इसमें क्या कहा गया है? चंद्रमा का अप्रकाशित भाग बढ़ता हुआ प्रतीत होता है, उस पखवाड़े को यानी पखवाड़ा यानी पंद्रह दिन को क्या कहा जाता है? तो वो समय क्या कहलाता है? कृष्ण पक्ष कहलाता है। वो टाइम क्या कहलाता है? कृष्ण पक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा का परिक्रमा काल कितना है? चंद्रमा का परिक्रमा काल कितना है? सत्ताईस दिन। आंसर है सत्ताईस दिन। परिक्रमा मतलब चंद्रमा जो पृथ्वी के जो चक्कर लगाता है वो कितने टाइम में लगाता है? वो सत्ताईस दिन में ये काम पूरा करता है। चंद्रमा का घूर्णन काल कितना है? यानी चंद्रमा अपने अक्ष पर कितने समय में घूमता है? तो चंद्रमा का जो घूर्णन काल है वो उनतीस दिन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धूमकेतुओं और क्षुद्र ग्रहों से टूटे हुए टुकड़े पृथ्वी के वातावरण में आ जाते हैं। धूमकेतुओं और क्षुद्र ग्रहों से टूटे हुए टुकड़े पृथ्वी के वातावरण में आ जाते हैं, क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? उल्काएँ। उनको उल्का कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। इसी तरह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? सबसे छोटा ग्रह है बुध। नेक्स्ट क्वेश्चन, वलय धारक ग्रह कौन सा है? वलय धारक ग्रह कौन सा है? और इसका आंसर है शनि। शनि के वलय पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का सबसे नजदीक आकाशीय पिंड कौन सा है? पृथ्वी का सबसे नजदीक आकाशीय पिंड कौन सा है? पृथ्वी के सबसे नजदीक पाया जाता है चंद्रमा, यानी उसका उपग्रह चंद्रमा जो है वो सबसे नजदीकी आकाश पिंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश की गति क्या है? प्रकाश की गति क्या है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। ये पहले चैप्टर का एक क्वेश्चन है जो इस चैप्टर में रह गया था, जिसको मैंने दोबारा से लिखा है। और प्रकाश।
की गति हम किसको नापने के प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष है एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी, यानी प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होगी? दूरी की इकाई मानी जाती है। Thank you. तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.